अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम स्कीमिंग लिटरेसी क्लासरूम में पढ़ने जा रहे हैं कि उसमें प्रिंट्स की क्या इंपॉर्टेंट है। प्रिंट्स तो आप जानते ही होंगे, आज जो आपको मुख्तलिफ़ किस्म के प्रिंट आउट या प्रिंट्स आपको आपके एनवायरनमेंट में भी मिलते हैं, क्लासरूम में भी मिलते हैं, आपके पास भी मौजूद हैं, आपके घर में भी मौजूद हैं। जब हम प्रिंट का नाम लेते हैं इसका मतलब है कि ये टेंजिबल पेपर के ऊपर, कार्ड के ऊपर या किसी भी फॉर्म के ऊपर एक छूने वाली, नज़र आने वाली क्लियर कट चीज़ मौजूद है जिसे आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो हम इन्हें प्रिंट्स कहते हैं और डेफिनेटली डिफरेंट साइजेस के मौजूद होते हैं। पर पहले हम प्रिंट पे जाएं, हम एक छोटी सी रोल प्ले एक्टिविटी यहाँ देखते हैं जो आपके सामने प्रेजेंट की गई है कि इसमें क्या हो रहा है। इसमें एक सुपर मार्केट है जो आप एक क्लास टीचर ने प्री स्कूल की अपने क्लासरूम के अंदर बनाई हुई है और इस सुपर मार्केट के अंदर एक ड्रामेटिक प्ले वो करने जा रही है। ड्रामेटिक प्ले करने के लिए उसने जो सुपर मार्केट का एक सेट बनाया हुआ है या कॉर्नर बनाया हुआ है, वहाँ उसने डिफरेंट सेक्शन बनाए हैं फूड्स के, जिसके अंदर एक सेक्शन है जो कि डेयरी प्रोडक्ट्स का है, एक सेक्शन है जिसके अंदर ब्रेड और सीरियल्स हैं, एक सेक्शन ऐसा है जहाँ मीट है, फ़िश है, पॉटरी है और एक सेक्शन ऐसा है जहाँ पे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स पड़ी हुई हैं। तो बुनियादी तौर पे इसकी सुपर मार्केट के चार मेन सेक्शंस हैं और हर सेक्शन के अंदर डिफरेंट टॉयज़ की फॉर्म में या ओरिजिनल फॉर्म में चीज़ें रखी हुई हैं या पिक्चर्स रखी हुई हैं और जहाँ जहाँ वो चीज़ें रखी गई हैं वहाँ लेबल्स हैं और लेबल्स क्या हैं, प्रिंट हैं और जिसके ऊपर उन चीज़ों के नाम लिखे हुए हैं। सो टीचर कभी कभी बच्चों को आ, इस किस्म के क्वेश्चन भी कर रही है इस एक्टिविटी के अंदर, रोल प्लेइंग के अंदर, कि जो आपके नाम के अंदर अल्फ़ाबेट इस्तेमाल होते हैं, क्या आप यहाँ शेल्फ में रखी हुई चीज़ों में आइडेंटिफाई कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मेरा नाम अली है तो मैं ए को आइडेंटिफाई कर सकती हूँ एप्पल्स की शेल्फ पे और मैं देख सकती हूँ कि एप्पल का ए और मेरे नाम का ए दोनों एक ही अल्फ़ाबेट है। सो ये एक्टिविटी चल रही है। सुपर मार्केट की इस ड्रामेटिक प्ले के अंदर आ, बच्चों जो हैं उनके पास चॉक बोर्ड भी अवेलेबल है। उस चॉक बोर्ड के ऊपर डिफरेंट प्राइसेस लिखे हुए हैं, नाम लिखे हुए हैं, बच्चे वो पढ़ सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं और बच्चों को पेपर पेंसिल भी अवेलेबल है जिससे वो अपनी शॉपिंग या ग्रॉसरी लिस्ट भी बना सकते हैं और फिर वो चीज़ें बार्गेन भी कर सकते हैं, ख़रीद भी सकते हैं, रख भी सकते हैं, कंपेयर भी कर सकते हैं। So it's a very interesting role play activity एक टीचर की है जो मैंने आपसे डिस्कस की है। अब हम आ जाते हैं प्रिंट्स के ऊपर और देखते हैं इस पूरी एक्टिविटी में और अगली एक्टिविटीज़ में प्रिंट की क्या अहमियत है बच्चों के लिए, स्पेशली जब हम लिटरेसी क्लासरूम का जिक्र करने जा रहे हैं, वो भी छोटे बच्चों की। आ, जब हम बच्चों की रीडिंग राइटिंग स्किल्स का जिक्र करते हैं, जो पहला स्टेप है वो प्रिंट्स ही आते हैं। बच्चे चीज़ों को देखते हैं, देखने के बाद वो अंडरस्टैंड करते हैं कि ये सिंबल बना हुआ है, ये क्या साउंड करता है, आ, ये क्या है, इसका मीनिंग क्या है, और उसको समझने, उसको बोलने और उसको सीखने के साथ साथ बच्चे डेफिनेटली रीडिंग सीखते हैं और वैसे ही वो राइटिंग भी सीख जाते हैं। अब कौन सी चीज़ें हैं जो बच्चे ज़्यादा जल्दी सीख सकते हैं? डेफिनेटली वो चीज़ें जो सिग्निफिकेंट हो उनके लिए, आ, जिसका कोई बहुत इंपॉर्टेंट पर्पज़ हो बच्चों के लिए, या वो बच्चों की ही ज़िंदगी में बहुत अहम रोल प्ले कर रहे हों। ऐसे वर्ड्स, ऐसे अल्फ़ाबेट्स, ऐसे सिंबल्स। मिसाल के तौर पे वो उनकी फैमिली से रिलेटेड हो सकते हैं, जैसे फैमिली मेम्बर्स के नाम हैं, फूड के लेबल्स हो सकते हैं, क्योंकि फूड हमारी ज़िंदगी का बहुत अहम और इम्पॉर्टेंट हिस्सा है। तो बच्चे सबसे पहले जो चीज़ें आइडेंटिफाई करते हैं, जिन प्रिंट्स को याद रखते हैं, वो उनके फेवरेट फूड चेन्स होती हैं, जहाँ उनको जाके खाना पीना बहुत पसंद होता है। या वो लेबल्स कर सकते हैं, फ़ौरन पहचान जाते हैं कि जी हमें चिप्स का ये ब्रांड चाहिए या चॉकलेट का ये चाहिए या जूस या मिल्क का हमें आ, इस कंपनी का ये वाली चीज़ चाहिए। दे एक्चुअली समहाउ कॉग्निटिवली उसके इमेज को अपने दिमाग में बिठा लेते हैं और वो आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि this is actually this product जो हमें चाहिए, ये वो नहीं है। वो जो नाम है वो एज अ पिक्चर उनके माइंड में सेव होना शुरू हो जाते हैं। और इसी तरीके से अब बहुत छोटे बच्चे अपने पहले वर्ड्स भी वही बोलते हैं जो इधर उनके फैमिली मेम्बर्स के नाम हो, आ, और वो उन्हीं को अमूमन लिखते हैं जो उनके फेमिलियर, फंक्शनल और सिग्निफिकेंट वर्ड्स हैं जो उनके इर्द गिर्द मौजूद होते हैं। और डेफिनेटली इसके बाद बच्चों का इंटरेस्ट प्रिंट में और बढ़ता चला जाता है। अब चीज़ों की जो हमारे पास नाम होते हैं, उनके साउंड्स होते हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो हमें बच्चों को देनी है। आ, उससे पहले जब हम बच्चों को बताते हैं कि इनको कॉम्प्रहेंड कैसे करना है और प्रिंट के अंदर इनको समझना कैसे, दे नीड टू नो कि how to pronounce it, they need to know कि इनको आइडेंटिफाई कैसे करना है। उसके अलावा हम उनको उसके रूल्स बताते हैं कि जो वर्ड्स हैं अब बुनियादी तौर पे वो लेटर्स से बने होते हैं। हम लेटर्स और वर्ड को थोड़े थोड़े स्पेस में करके लिखते हैं, डिफरेंट लेटर्स को तो एक वर्ड बन जाता है। और किस तरीके से आप इन प्रिंट्स के थ्रू और क्या इंटरेस्टिंग रूल्स आप सीख सका सिखा सकते हैं या सीख सकते हैं। अब वो ये है कि आपकी जो लैंग्वेज है, जो भी लैंग्वेज के अंदर वो लेबल्स हैं, अब वो राइट टू लेफ्ट लिखी जा रही है या लेफ्ट टू राइट लिखी जा रही है। तो बच्चे learn lots of rules about the language while they look at the prints. बच्चे जो रिच इन्वायरमेंट में, प्रिंट इन्वायरमेंट में ग्रोन अप करते हैं, उनको बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ों का पता होता है। उनको ये पता होता है ये ड्राइंग है या ये अल्फ़ाबेट्स हैं। उनको ये पता होता है आ, कि रीडिंग बुक्स और रीडिंग मटेरियल कौन से हैं। आ, वो आ, जान जाते हैं कि ये जो लेबल्स लगे हुए हैं इसका मतलब क्या है। उसके अलावा वो उनकी जो प्रैक्टिस होती है रीडिंग राइटिंग, वो भी साथ साथ होती चली जाती है।
बच्चे जो हैं जितनी बेहतर तरीके से रीडिंग और राइटिंग की तरफ आते हैं और स्पेशली ऐसी एक्टिविटीज़ और प्रिंट्स की तरफ जो कि इम्पॉर्टेंट फंक्शन रखती हैं उनकी ज़िंदगी में, आ, उनका कनेक्शन उनको अपनी रीडिंग राइटिंग एक्टिविटी से बनाना आसान भी लगता है, इंटरेस्टिंग भी लगता है और उसको बेहतर तरीके से कर भी लेते हैं। आपकी क्लासरूम में क्या वैरायटी ऑफ लेबल्स मौजूद हो सकते हैं, आप कहाँ से ला सकते हैं? आप ग्रॉसरी लिस्ट लेकर आ सकते हैं, डायरेक्शंस ला सकते हैं जो कई दफ़ा टॉयज़ पे भी होती हैं, पैकेजेस पे भी होती हैं, सीरियल के बॉक्सेस पे भी होती हैं, फ़ोन बुक्स होती हैं, आपके मेल बॉक्स के अंदर बहुत से ऐसे प्रिंट्स होते हैं जो आप ला सकते हैं, मैगज़ीन्स ला सकते हैं, आपकी रसीदें होती हैं वो लेकर आ सकते हैं, आपके रिलीजियस पम्फलेट्स हो सकते हैं, फूड मेन्यूज़ हो सकते हैं। ये तमाम प्रिंट की फॉर्म है और इन्वायरमेंटल प्रिंट की फॉर्म है जो हम बच्चों को क्लास में ला के वैरायटी ऑफ तरीके से दिखा सकते हैं। अब जैसे कि फूड लेबल्स का जिक्र आया, बच्चों की जो फेवरेट फूड्स हैं या मोस्ट फेमस फूड्स हैं, आप उनके रैपर्स लेकर आ सकते हैं, उन्हें पोस्टर्स पे लगा सकते हैं, उनकी कैटलॉग बना सकते हैं और बच्चों को कॉन्टीन्यूस और फ्रीक्वेंट एक्सपोजर दे सकते हैं। स्पेशली उन बच्चों को जिन्होंने अभी रीडिंग शुरू नहीं की होती, प्रॉपर राइटिंग शुरू नहीं की होती, दे आर क्वाइट यंग, जब वो इन लेबल्स को देख रहे होते हैं और उसमें डिस्कशन और एक्टिविटीज़ कर रहे होते हैं तो वो ऑटोमेटिकली वर्ड्स को आइडेंटिफाई करना सीख लेते हैं, लेटर्स को आइडेंटिफाई करना सीख लेते हैं और उनकी बेहतरीन फाउंडेशन वाया प्रिंट बिछना शुरू हो जाती है।